आज के इस वीडियो में हम लोग B8 2nd year का question paper करेंगे 2021 के exam का ध्यान देजिएगा कि ये pedagogy of English का question paper है यानि कि जो लोग भी first year में commerce का exam दिये होंगे pedagogy of commerce का वो second year में pedagogy of English का exam देते हैं तो इसलिए ये जो paper है वो commerce के student के लिए है साथ में जो BCA वाले थे या जिनका भी subsidiary English होता है वो ये कर सकते हैं ये जो question paper है वो 2018-20 के session के बचों का है यानि कि 2018-20 के बचे first year का exam कब दिये होंगे? 2019 में और second year का कब दिये होंगे? 2020 में लेकिन उनका first year का exam तो 2019 में हुआ था जिसका question paper हमारे playlist में भी आपको मिल जाएगा लेकिन second year का exam 2020 में नहीं होकर के 2021 में हुआ था इसका कारण है corona, corona के वज़े से ऐसा हुआ था ये जो exam है Pedagogy of English का, ये जो question paper है इस वीडियो में, ये 16 अगस 2021 का question paper है exam 2 घंटे के हुए थे और total marks था 40, यानि इस paper को अगर आप पूरा बना लेंगे तो 40 marks आपको मिल जाएगा जबकि passing marks 18 था, यानि कि अगर आप इस paper में 18 marks ले आएंगे तो आप पास हो जाएंगे ये BCC7B का paper है, चलिए आएए स्टार्ट करते हैं इस paper को question paper आपको 2 section में मिलेगा, section A 20 marks का है और section B भी 20 marks का है section A में 4 question दिया हुआ है, जिसमें से कोई भी 2 आप कर सकते हैं, कोई भी 2 छोड़ सकते हैं और ये जो 2 question करना है, उसमें एक का answer करने पे 10 marks मिलेगा, second का answer करने पे 10 marks मिलेगा Question number 1 है What are the main methods of teaching English? Describe the importance of direct method of English teaching इसमें ये बताना है कि English पढ़ाने के कौन कौन से method होते हैं जैसे inductive method से हम लोग पढ़ाते हैं deductive method से भी English पढ़ाते हैं lecture method से भी पढ़ाते हैं story telling method से पढ़ाते हैं मतलब इंग्लिश पढ़ाने के लिए पहले हम लोग कहानी सुना के पढ़ा सकते हैं। यह मतलब यह सब तरीका है पढ़ाने का, तो यह सारे तरीके को, methods को लिखना है इंग्लिश पढ़ाने के। उसके बाद direct method of English teaching कौन-कौन सा है? यह direct method of English teaching क्या है वो बताना है। Question No.2 है, prepare a model lesson plan to teach English grammar for any class of secondary level. Secondary level के जो classes होते हैं, वो class 9 और class 10 होते हैं। तो class 9 या class 10 के लिए, grammar पढ़ाने के लिए एक lesson plan बनाना है। lesson plan कैसे बनाया जाता है? उसका sample क्या होगा? यह हमारे playlist में आपको मिल जाएगा। तो आप एक पर प्रास शेक कर लीजिए। ध्यान दिजिएगा कि class 9 और class 10 के बच्चों के लिए, syllabus में grammar का जो portion होगा, उसी का lesson plan यहाँ बनाईएगा। grammar में noun या pronoun या कुछ भी ऐसे नहीं start कर देए। question number 3 है, describe the use of various teaching aids for English teaching यानि कि English पढ़ाने के लिए जो भी हम लोग teaching aids लिखते हैं उसका क्या use है यह बताना है। तो chart paper का क्या use होगा, मतलब teaching aid का क्या use करेंगा। जैसे पढ़ाने के लिए हम लोग projector का use कर सकते हैं, है ना। तो teaching करने के लिए जिस भी शीज का use कर रहे हैं, जिस भी teaching aid का use कर रहे हैं, उसका क्या use है यह बताना है। मतलब वो क्यों जरूरी है। तो teaching को easy करने के लिए जरूरी है, कोई भी concept आसानी से बच्चे को समझ में आ जाए, इसके लिए जरूरी है। Teaching को interesting बनाने के लिए जरूरी है। क्योंकि वही method से बनाते जाएंगे, बताते जाएंगे तो वह interesting नहीं होता है। तो यही सब चीज लिखाएगा इसमें। Question No.4, describe the role and importance of drills, exercises and vocabulary in English teaching। मतलब English teaching में practice का, exercise का और vocabulary यानि word meaning वागिरा का क्या role है यह बताना है English पढ़ाने में। English पढ़ाने में word meaning का बहुत रोल है। Word meaning पे command होगा तो English अच्छी हो जाएगी। Practice बहुत जरूरी है। इसमें कितना बहुत पढ़े रहते हैं कि कौन कौन सा प्रिपोजीशन होता है। फिर भी प्रिपोजीशन फिल करने में दिक्कत होती है। इसलिए practice बहुत जरूरी है। Exercise करना बहुत जरूरी है। English teaching में इसमें इसमें कैसे help करता है इसी के role को बताना है। अब section A खतम हो गया, section B फिर से 20 marks का है और इसमें कितने questions दिये हुए हैं। 6 questions दिये हुए हैं जिसमें से कोई भी 4 questions आप कर लीजे और 2 questions छोड़ दीजे। Question No.1 है objectives of teaching English in India। मतलब कि English हम लोग पढ़ाते हैं इंडिया में है ना भारत में English की सिक्षा होती है। तो यह बताना है कि इसका क्या objective है, क्यों पढ़ाते हैं, क्या मतलब है पढ़ाने का, क्या इम है। तो इसके बहुत सारे objectives हैं जैसे कि 3 language teaching के बारे में बताया जाता है तो 3 language क्या होता है। Try language formula होता है ना तो 3 language क्या होता है। बहुत सारे commission और NCF वगिरा के recording हम लोग को 3 language पढ़ना हैं तो 3 language कैसे पढ़पाएंगे। अगर एक language हमारा reasonable language है, दूसरा अगर हिंदी है तो तीसरा English होगा तभी तो 3 language हो पाएगा। तो एक 3 language करने के लिए English पढ़ते हैं। दूसरा चीज और English क्यों पढ़ते हैं तो एक foreign language हम लोग जान जाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। foreign में conversation करने के लिए इसी हो जाएगा। तो बहुत से reasons हैं English पढ़ने के वो सारे reasons यहां पर लिखना है। Question number 6 है importance of oral test in English English में oral test बहुत ज़रूरी होगा। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है? pronunciation अच्छा होता है, सही होता है, कोई भी word को कैसे पढ़ना है वो हम जान पाते हैं। जब तक हम लोग बोलेंगे नहीं तो बस English लिखने से हमारा speaking skill नहीं develop हो पाएगा। एक confidence आता है, fear खतम होती है English बोलने की, तो इसलिए oral test बहुत ज़रूरी है। Question number 7, indicate the nature of English language, मतलब English language की प्रकृति कैसी है, English language कैसी है, उसके बारे में या लिखना है। मतलब English language में बहुत सारे words होते हैं, कुछ words से similar as spelling के होते हैं, लेकिन pronunciation अलग हो जाता है। कुछ words की spelling थोड़ी से different होती है, लेकिन pronunciation सेम होता है, English easy to understand है या नहीं है। मतलब कि यह सब चीज की कैसी प्रकृति है, English की वज़र से हम लोगों का vocational development होता है की नहीं, personality development होता है की नहीं, यह सब चीज़े यहां पे लिखेंगे। नेक्स question करने से पहले एक request है आप लोगों से, आप लोग 900, 1000 views लेकर के आते हैं एक वीडियो पे, इस वीडियो को आप लोग इतनी बार देखते हैं तो उस वीडियो को like क्यों नहीं करते हैं, comment क्यों नहीं करते हैं। अभी इस वीडियो को जितने भी लोग देख रहे हैं, उन लोगो ये जिस पता होगा कि English का question paper आप लोग भून रहे होंगे तो आप लोगो नहीं मिल रहा होगा। कितनी परिशानी होई होगी। Lastly, आप लोग YouTube पे चेक किये होंगे कि शायद किसी ने upload किया हो। हमें भी English के papers या कोई भी paper अरेंज करने में बहुत मुश्किल आती है। और उसके बाद videos बनाना तो ये सब time-taking work हैं। तो हमारे hard work को आप recognize कीजिए और support कीजिए। Please like, share and subscribe our channel if this video is useful to you. Question number eight, evaluation tools in English teaching मतलब अगर हम English पढ़ा रहे हैं तो check कैसे कर पाएंगे कि बच्चे में English की learning हुई है की नहीं। Evaluation करने का क्या-क्या तरीका है। आकलन करने का, मुल्यांकन करने का तरीका क्या-क्या है। Oral test ले करके, return test ले करके and affirmative test वगरा यह सब होता है, board test ले करके तो यह सब चीज है तरीका English टेस्ट करने का. Question number nine, audio-visual aids in English teaching मतलब English पढ़ाने में audio-visual aids कौन-कौन से होंगे वो यहां पे लिखना है। जैसे TV, TV के मदद से भी हम लोग English सेखते हैं, TV के मदद से कैसे सीखेंगे, उसमें कोई Hollywood movie देखेंगे, जिसमें उसका नीचे subtitle लिखता रहेगा, lyrics लिखता रहेगा English teaching यहां पे हो जाएगी, तो यह एक audio-visual aid हो गया है, सुनाई भी दे रहा है और दिखाई भी दे रहा है, audio यानि सुनाई दे जिससे और visual यानि जिससे दिखाई दे, तो ऐसी चीज़े audio-visual aids English teaching में कैसे हल्प करेगी, कौन-कौन से audio-visual aid होगी, वो सब यहां लिख देंग करते हैं, कि passing marks तो अराम से मिलेगा, और आप दो-तीन साल के question paper अच्छे से बना के जाओगे, तो बहुत अच्छा score कर सकते हो, इतने बार तो question paper exactly same आ जाते हैं, जैसे आप लोग be it first year का paper देखिएगा, 2021 वाला, मतलब 2021 के exam में जो first year का paper हुआ था, उस paper को देखिएगा, और 2019 के exam का be it first year का question paper देखिएगा, कितना ज्यादा match मिलेगा वो, तो इस वीडियो को आप लोग हलके में मत लीजिए और इस सारे question paper को बहुत अच्छे से prepare करके जाएगे, question number 10, differentiate between teaching of prose and poetry, मतलब paragraph पढ़ाना, कहानी पढ़ाना और poetry, यानि कवीता पढ़ाना, इन दोनों में क्या difference है, दोनों को किस किस तरीके से पढ़ाते हैं, दोनों में किस अलग method का यूज करते हैं पढ़ाने में, यहाँ पर ये question paper खतम हो गया, लेकिन वीडियो को end करने से पहले एक important बात आप लोगों से, कि अगर आप लोग को B.A.T.L.M. चाहिए, या internship diary, assignment paper, कुछ भी चाहिए, वो सारा चीज आपको हमारे ही channel के playlist में मिल जाएगा, उसके बाद अगर notes भी शाहिए, तो आप हमारे channel के about में चले शाहिए, वहाँ पे हमारे channel का official email ID लिखा हुआ है, उस email ID पे आप mail लिखिए, कि आपको कौन से class का, कौन सा paper शाहिए, कौन से year का शाहिए, या फिर किस subject का notes शाहिए, डीटेल में लिखिए, और उसके बाद फिर comment करके ये बताइए, कि आपको मिला या नहीं, चले ठीक है, फिर all the best for your examination, बहुत अच्छे से paper दीजिए, और अच्छी तयारी करके जाएए, अब आप लो, thank you